हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले एक बहुत ही मैजिकल कैंडी, जिसे खाकर आपको सर्दी जुकाम एकदम छूमंतर हो जाएगा। ये बहुत ज़्यादा खाने में टेस्टी होती है। इसे बच्चे, बड़े, कोई भी एज का इंसान खा सकता है। इससे सर्दी ज़ुकाम बिल्कुल ठीक हो जाएगा और अगर आपको सर्दी ज़ुकाम नहीं है तो भी आप इसे ठंड में खा सकते हैं। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। इस कैंडी को बनाने के लिए आपको चाहिए होगी अदरक। यहाँ पर मैंने करीब 200 ग्राम अदरक ले ली है और इस अदरक को मैंने एक पानी के बोल में डाल दिया है, जिससे कि इस ये भीग जाएगी अदरक और इसकी जो अंदर डस्ट वगैरह है वो सारी निकल जाएगी। इस तरह से आपको हाथों से साफ़ कर लेना है। आप चाहें तो स्क्रबर की हेल्प से भी इसको साफ़ कर सकते हैं। ये ज़्यादा गंदी नहीं थी, इसीलिए मैंने इसको हाथ से ही साफ़ कर लिया। इसके बाद इसका पानी टिश्यू से पोंछ देंगे। आप कपड़े से भी इसका पानी साफ़ कर सकते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, हम इसको गैस पे हल्की हल्की आंच पे थोड़ी देर के लिए भून लेंगे। आप करीब दस मिनट भूनेंगे तो ये अच्छे से भुन जाएगी। बिल्कुल हल्की आंच पे भूनना है। आप देख सकते हैं मैंने अदरक को अच्छे से भून लिया है। अदरक भून लेने से ये होता है, इसमें बहुत अच्छा फ्लेवर आ जाता है और इसके जो अंदर का पानी होता है वो काफ़ी मात्रा में जल जाता है और इसमें अच्छी सी खुशबू आ जाती है। इसके बाद जब अदरक भुन जाएगी तो उसको ठंडा करने के लिए हम इसमें पानी में डाल देंगे और अच्छे से इसको छील लेंगे। आप इसको अगर हाथों से साफ़ करेंगे तो ये नहीं हो पाएगी, तो आप इसको चाकू से अच्छे से साफ़ कर लीजिए, जिससे कि जो कालिक वगैरह लग गई, लगी हुई है ना इस पर जली हुई, वो सारी साफ़ हो जाएगी। आप पानी में भिगा के इसको छीलेंगे ना तो ये एकदम आसानी से छिल जाएगी और बहुत ही एकदम साफ़ होके निकलेगी ये। तो आप देख सकते हैं मैंने इस तरह से सारी अदरक को अच्छे से छील लिया है। आप देख सकते हैं पानी कितना ज़्यादा गंदा हो गया है और अदरक एकदम से साफ़ हो गई है। उसके बाद में इसको वॉश कर लेंगे एक बार और फिर इसको कट कर लेंगे। इसको छोटे छोटे पीसेस में कट कर लेंगे और इसको अच्छे से मिक्सर में पीस लेंगे। आप चाहें तो इसमें बिना पानी के भी पीस सकते हैं, लेकिन अगर बाई चांस नहीं पिस पा रही है तो आप इसमें एक दो चम्मच पानी भी ऐड कर सकते हैं, जिससे कि ये अच्छे से एकदम इसका फाइन सा पेस्ट बन के तैयार हो जाएगा। आपको बहुत मोटा पेस्ट नहीं बनाना है, बिल्कुल जितना महीन हो सके उतना महीन करिए। इसके बाद ले लेंगे 250 ग्राम अदरक। इसमें क्या करेंगे, थोड़ा सा इसको कूट लेंगे। आप चाहे तो इसका पाउडर भी बना सकते हैं। फिर उसके बाद एक पैन में थोड़ा सा घी लेके इसमें जो अदरक पीस के रखी थी वो इसमें ऐड कर देंगे। अभी क्या करना है, आपको अदरक को इस तेल में अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहें तो यहाँ पर देसी घी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इसी तरह से इस अदरक को करीब पाँच मिनट तक भूनना है। पाँच मिनट बाद जब पानी जल जाएगा तो जो आपने गुड़ रखी थी वो इसमें ऐड कर देनी है।
आप चाहें तो जो जैगरी पाउडर आता है आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो आसानी रहेगी क्योंकि वो इसमें जल्दी से मेल्ट हो जाएगा तो आपको बनाने में समय कम लगेगा। लेकिन मेरे पास वो था नहीं तो इसीलिए मैंने इसमें गुड़ को कूट के डाला है। इसके बाद इसको मेल्ट होने छोड़ देंगे। आप देख सकते हैं सारी गुड़ जो मेल्ट हो गई है। अब इसमें कुछ मसाले डाल लेते हैं। यहाँ पे डालेंगे एक चम्मच काली मिर्च पाउडर, एक चम्मच काला नमक, थोड़ा सा जीरा पाउडर और डाल देंगे ये सफ़ेद वाली तिल। इस तिल का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा आता है, इसीलिए हम इसमें ये तिल का यूज़ कर रहे हैं। ये सारे मसाले डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसी तरह से। ये सारे मसाले डालने से क्या होता है, इसका फ्लेवर बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है और ये फ़ायदा भी करते हैं सारे मसाले, इसीलिए मैंने इसमें डाले हैं। अब गैस बंद करके मैंने इसको प्लेट में निकाल लिया। अब क्या करेंगे, इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे क्योंकि ये अभी बहुत ज़्यादा गर्म है तो इसकी इससे बॉल्स नहीं बन पाएँगी। अब ये थोड़ा ठंडा हो गया है तो हम क्या करेंगे, हाथ में थोड़ा सा ऑयल लगा लेंगे। इस तरह से ऑयल लगाने से ये जो गुड़ का ये मिक्सचर है ये हाथ पे आपके चिपकेगा नहीं। इसके बाद मैंने यहाँ पर थोड़ी सी शक्कर पीस ली थी। जब हम इसकी कैंडी बनाएंगे तो इसकी शक्कर की ज़रूरत पड़ेगी, तो इसीलिए मैंने ये शक्कर पीस ली थी थोड़ी। अगर आपके पास जो पिसी हुई शक्कर आती है अगर वो है तो बहुत अच्छी बात है, अगर नहीं है तो आप थोड़ी सी चीनी मिक्सर में डाल के पीस सकते हैं। इसके बाद क्या करेंगे, इसका छोटा सा पोर्शन लेके इस तरह से छोटी छोटी सी बॉल्स बना के रख लेंगे। आप देख सकते हैं देखने में कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। जब ये बॉल बन के तैयार हो जाएगी तो आपको इस तरह से इस शक्कर में अच्छे से इसको कोट कर लेना है। बहुत ज़्यादा कोट नहीं करना है, बस आपको एक बार ही कोट करना है। एक बार कोट करने से ये सारी कवर हो जाएगी शक्कर से। आप देख सकते हैं देखने में कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही है और ये एकदम चिपकती भी नहीं है, बहुत अच्छे से बहुत आराम से बन के तैयार हो जाती है। आपको कोई भी मेहनत का काम नहीं है इसको बनाना, बहुत ही आसानी से बन जाती है। इस तरह से आप देख सकते हैं मैंने सारी बॉल्स बना ली हैं, कुछ बॉल्स ऐसे ही छोड़ दी है, मैंने शक्कर नहीं लगाई है अभी। बाकी आधी बॉल्स में मैंने अच्छे से शक्कर को कोट करके रख दिया है। मैंने पहले से रख दिया था, ये देख सकते हैं आप एक भी बॉल नहीं चिपकी है, सब अलग-अलग रखी हैं एकदम। बस अगर आप शक्कर में कोट नहीं करेंगे तो ये एक दूसरे में चिपक जाएंगी, तो बहुत निकालने में भी मुश्किल होगी। इसके बाद आप क्या करेंगे, जब इसमें रख देंगे तो थोड़ा सा ऊपर से ये शक्कर इसमें स्प्रिंकल कर देंगे, जिससे कि ये आपस में चिपकेंगी नहीं। आप देख सकते हैं देखने में कितनी ज़्यादा अच्छी लग रही हैं। तो आप ये ज़रूर बनाइए और सर्दियों में ज़रूर खाइए। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब।